नमस्ते दोस्तों, Harini ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ ना जो कि आपको बहुत पसंद आएगा और सारे रेसिपी तो आपको बहुत पसंद आता ही है। ये रेसिपी बहुत ही इजी है और हेल्दी के साथ साथ ये ग्लूटेन फ्री है और बिना मसाला का बनाएंगे आप, लेकिन बिना मसाला का बनाएंगे लेकिन इतना टेस्टी होगा ना कि आप उंगलियां चाटते रह जाओगे। और ये बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी के लिए है, जो हेल्थ मतलब जो वेट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए भी है, जो वेट लॉस नहीं करना चाहते उनके लिए भी है। तो पूरा फुल वीडियो देखिएगा, बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा। और अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक बोल ले लिया है और उसमें डालेंगे दाल। तो यहाँ पे मैंने मसूर दाल लिया है, जो पिंक वाली दाल होती है ना वही लिया है, एक चौथाई कप, या चम्मच से बोलिए तो चार से पाँच चम्मच मैंने दाल लिया है। और दो चम्मच लिया है मैंने मूंग दाल, यानी जो छिलके निकले रहते हैं ना वो मूंग दाल लिया है। आप जैसे चना का दाल, वो अरहर का दाल, यानी तुअर दाल भी ले सकते हैं। ये केवल मूंग की दाल से भी बना सकते हैं, केवल मसूर के दाल से भी बना सकते हैं, केवल चने की दाल से भी बना सकते हैं, या पांच तरह का दाल भी मिला सकते हैं। तो आपको मन करे जैसे बना सकते हैं। तो इसको पानी डाल करके धो लिया है और दो तीन पानी से धो लीजिए। अब एक कुकर लिया है, प्रेशर कुकर लिया है और उसको में डाल देंगे धुला हुआ दाल को। और दाल डाल करके, क्योंकि मैं कम मात्रा में बना रही हूँ तो इसलिए मैंने थोड़ा सा एक चौथाई कप और दो तीन चम्मच लिया है, दो चम्मच लिया है मूंग दाल। तो इसको डाल दिया देंगे, मतलब डाल दिया है मैंने। अब इसमें पानी डालेंगे, तो जितना दाल डाला है उससे दुगना पानी मैंने इसमें डाल दिया है। आप जैसे थोड़ा सा आप गाढ़ा मतलब रखना चाहते हैं तो कम डालिए, तो थोड़ा सा ज़्यादा पतला रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं। और टेस्ट के अनुसार नमक डाला है मैंने, थोड़ा सा हल्दी डाल दिया one tea one four teaspoon के बराबर, और थोड़ा सा घी डाल दिया है। या तो आप तेल डाल सकते हैं, लेकिन घी डालेंगे ना तो दाल का टेस्ट बहुत ही टेस्टी हो जाएगा और इस रेसिपी का भी टेस्ट बढ़ जाएगा। तो आप एक बार मेरे तरीके से बना करके देखिए। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल लगा दिया है, उससे क्या होगा, बाहर दाल फेंकेगा नहीं। आप एक इस टिप्स को ज़रूर आजमाइएगा। आप इस तरह से लगा देंगे ना तो बाहर दाल नहीं फेंकेगा। आप देखिए एक सीटी आने तक इसको पकाएंगे, तब तक पक रहा है, तब तक आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक बोल ले लिया है मैंने और उसमें डालेंगे ragi का आटा एक कप, यानी जो रग, मड़ुआ या नाचनी का आटा बोलते हैं ना वही है। और उसमें गर्म पानी डालेंगे, बिल्कुल उबलता हुआ पानी, जितना गर्म डालेंगे उतना अच्छा ये बनेगा। और इसको हाथ से मत छूइएगा क्योंकि बहुत ही गर्म है, तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके, अब मैंने फोक से किया है तो आप स्पून से भी इसको मिलाते जाइए जा सकते हैं, या कोई स्पैचुला से भी मिला सकते हैं। तो मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसको मिला लिया है, थोड़ा सा मिलाया है, थोड़ा सा देख सकते हैं पाउडर सूखा जैसा ही है। अब इसको मिला करके, मतलब इसको ऐसे ही नहीं मिलाई क्योंकि गर्म है, और गर्म होने से क्या होगा, आप इसको थोड़ा देर के लिए इस तरह से पूरा मत मिलाइए पानी, और थोड़ा सूखा थोड़ा सा गीला इस तरह से रखते छोड़ दीजिए और उसको ढक दीजिए। पाँच से सात मिनट तक इसको ढक दीजिए और उसके बाद इसको आटा बाकी बचा गूँथेंगे। तो देखिए पाँच मिनट हो चुका है, पाँच से सात मिनट ही हो चुका है लगभग। आप ज़्यादा भी रख सकते हैं, अब थोड़ा ठंडा भी हो चुका है। अब इसका स्पून मतलब फोक निकाल देंगे, हाथ से ही करेंगे, लेकिन थोड़ा सा गर्म ही है, देख सकते हैं स्टीम निकल ही रहा है क्योंकि हड़बड़ी में मैं बना रही हूँ। और उसको हाथ से, हल्के हाथ से मतलब उसको डो बनाते जाना है, हल्के हाथ के गर्म है तो हल्के हल्के करोगे ना। तो देखिए इस तरह से डो मैंने बना लिया है। गर्म पानी जितना रहेगा अच्छा ये डो बनेगा, अगर कम गर्म रहेगा तो उतना ही ये अच्छा आटा नहीं बनेगा। तो इस बात को ज़रूर टिप्स को यूज मतलब आजमाइएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने आटा गूँथ लिया, बिल्कुल स्मूथ आटा गूँथा है। अब इसमें नमक मैंने डाल दिया था, लेकिन कैमरा में शूट करना मैं भूल गई थी, तो थोड़ा सा नमक ज़रूर डालिएगा। अगर नहीं डालना चाहते हैं तो नहीं भी डालिए, लेकिन डालेंगे तो टेस्ट अच्छा आएगा। आप इसमें कुछ मसाले भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने बोला ना कि बिल्कुल हेल्दी ये रेसिपी है, बिल्कुल मसाले तेल तेल तो डालूंगी, मतलब तेल या घी, लेकिन इसमें मसाले नहीं डाला हुआ। लेकिन आप देखिएगा टेस्ट में कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं, टेस्टी तो इतना हुआ कि मत पूछिए। तो देखिए इस तरह से गोले बना लिया है मैंने, छोटे छोटे गोले मैंने बना लिया है। आप या तो लंबा लंबा जैसे कर सकते हैं, देखिए इस तरह से लंबा लंबा भी कर सकते हैं। देखिए तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं या गोल गोल भी बना सकते हैं। तो दो को मैं बना देती हूँ लंबा और बाकी बच्चे को गोल ही रहने देती हूँ। इसका फ्लावर टाइप से भी बना सकते हैं, लेकिन आग, आगे कभी मैं बताऊँगी इसको। तो देखिए इस तरह से मैंने बना करके रख लिया है। अब देखते हैं दाल, तो दाल खुल चुका था, एक सीटी आने तक खुल गया था। उसके बाद मैंने इसमें बर्तन में डाल दिया था और उसमें कुछ भी नहीं किया है। और उसको इसको डालते जाएंगे, जो गोल गोल बनाया था ना उसको डालते जाएंगे सारे को, और इसको एक मिनट तक उबलने देंगे। आधा से एक मिनट तक उबलने दीजिए, उसके बाद चलाइएगा। नहीं उससे क्या होगा, बिल्कुल टूटेगा नहीं और कटेगा नहीं। अगर उसके पहले चलाएंगे ना तो थोड़ा सा कट जाने का, जैसे आप स्पैचुला से चला रहे हो तो कटने का डर है। तो एक दो मिनट उबलने के बाद देखिए इसको मैं दिखाती हूँ कि कितना अच्छा से ये उबल गया है। और दो मिनट क्या, दो से तीन मिनट हो चुका है। देखिए ये बिल्कुल नहीं टूटा है, अब बहुत ही अच्छे से ये पक रहा है, बहुत अच्छे से ये फूल गया है। आप देखिए इसको तब तक मैं पकने देती हूँ। और, और यहाँ पे गैस पे गैस को ऑन कर दिया है और एक स्पैचुला रख दिया है, मतलब बड़ा चम्मच रखा है और गर्म होने दिया है। उसके बाद गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे जीरा। तो वन फोर टी स्पून के बराबर डाला है जीरा और इसमें डाल देंगे। अब घी डालिए या तेल डाल सकते हैं, लेकिन घी में इसको बनाइए बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप तेल में भी बना सकते हैं, कोई बात नहीं। तो मैंने घी डाला है और उसमें थोड़ा सा एक दो से दो पिंच, एक से दो पिंच इसमें डालेंगे हींग। और क्योंकि दाल वगैरह आप बनाते हो ना तो हींग डालने से टेस्ट भी बढ़ जाता है और पचता भी है। तो करी लिप्स मैंने चार से पाँच पत्ते डाले हैं। अगर आपके पास करी लिप्स नहीं है तो आप छोड़ भी सकते हैं। अब इसको ये ब्राउन हो चुका है, अब इसको डाल देंगे उसमें दाल में। तो देखिए यहाँ पे मैंने डाल दिया है और डाल करके बस इस तरह से मिक्स कीजिए और इसको क्या कर दीजिए, कवर कर दीजिए। उससे क्या होगा, इसका जो खुशबू रहेगा, अरोमा रहेगा, सारे दाल में ही रह जाएंगे। और एक मिनट तक इसको मैंने ढक दिया है, ढक करके लो फ्लेम कर दिया है। और ये थोड़ा थोड़ा उबल रहा था और उसके एक मिनट के बाद देखिए, यानी इसमें धनिया का पत्ता डाला है, वो भी सूट करना मैं भूल गई थी। और थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दीजिए इसमें। और देखिए कि उसके बाद ये बिल्कुल आपको ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, लंच में ले सकते हैं, डिनर में ले सकते हैं। अब इसको आप बना करके एक बार देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। कुल मिला करके छः से आठ मिनट तक इसको उबाल लीजिए धीमी आंच पे, तो तब तक ये पक जाता है। ragi का जो बॉल्स है ना, पिट्ठा, वो पक जाएगा और ये बहुत ही अच्छा से बन जाएगा और बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। देख सकते हैं एक भी नहीं घुला है। अब ये पक चुका है। अब इसको सर्व करने के लिए निकालेंगे तो एक प्लेट लिया है, उसमें सारे जो पीठा है मैंने निकाल दिया है। अब इसके ऊपर आप फिर से घी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने तो घी से तड़का मार दिया, लेकिन इसमें नहीं डालेंगे। आप इसमें धनिया का पत्ता और भी डाल सकते हैं। जैसे दाल में मैंने कुछ भी नहीं डाला है, लेकिन दाल में आप सब्जी भी डाल सकते हैं, लौकी डाल सकते हैं, पालक डाल सकते हैं, बीटरूट डाल सकते हैं। तो इस तरह से आप सारा सब्जियां डाल करके भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने प्लेन बनाया है। अब बहुत ही टेस्टी है। आप इसको नाश्ते में ले सकते हैं, लंच में ले सकते हैं, डिनर में ले सकते हैं। जो अपना वेट लॉस करना चाहते हैं, जो gluten free खाते हैं, उसको आप, आप वो आप बना करके खाइए, बहुत ही आपको पसंद आएगा। बच्चे भी खा सकते हैं, बूढ़े भी खा सकते हैं, यंग भी खा सकते हैं। ये ऐसा रेसिपी है ना जो सारे लोग खा सकते हैं। देखिए मैंने इसको तोड़ करके दिखाया, बहुत ही अच्छे से पक चुका है। तो आपको ये हेल्दी रेसिपी dal pitha ragi का रेसिपी कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ये बनाते हैं कि नहीं आप लोग, आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो अगर अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक, और अभी तक चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, और जितना हो सके शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Happy cooking.